हालो एंड वैलकम तू प्रयाक करियर इंस्टिटूट्स इंग्लेश क्लास या वीडियो लर्ण टू राइट अडू स्पीक एसेंशल इंग्लेश स्टैप बाइ स्टैप के लिए है इस वीडियो में हम हैज हैव और हैड के कुछ यूजूल मीनिंग से अलग अर्थ रखने व में ट्रांसलेट करना सीखेंगे आये सबसे पहले हम इन सेंटेंस को ट्रांसलेट करने में जो रूल्स यूज किये जाएंगे या जो नियमों का प्रयोग किया जाएगा सबसे पहले उन रूल्स नियम या फिर उन फॉर्मिलाज को एक बार पढ़ लेते हैं और देख लेते सबसे पहला फॉर्मिला है सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के साथ है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ है उसके बाद में फिर हम बीन लिख देते हैं बी की थर्ड फॉर्म बीन और bean के बाद फिर हम कोई noun या adjective लिख देते हैं और जब noun और adjective लिख देते हैं तो उसका आर्थ होता है रह चुका हूं रह चुके हैं रह चुकी है रह चुकी हूं रह चुके हैं इस तरह से यानि रह चुका है रह चुकी है रह चुका हूं रह चुकी हूं रह चुके हैं इस ठीचर वारा हुआ याव वीन एटीचर में पुलिस इंसपक्टर रहे चुका हूं इसका आर्थ होता है कि में कोई चीज था लेकिन अब नहीं हूं इसका आर्थ ही होता है इसमें आत्रों प्रेयोग किया जा सकता है adjective का बतलब यह कहा है यह कमरा पहले बहुत बढ़ा रह चुका है अब यह चोटा है तो इस तरह से भी हम कह सकते हैं दूसरा sentence है subject plus has or have plus been यानि singular के साथ has और plural subject के साथ have उसके बाद been third form में आ जाएगा उसके बाद या बीन के बाद या तू लगा देंगे तू और तू के बाद फिर कोई place name लग देंगे place name का मतलब कोई भी place name रखा जा सकता है घर रखा जा सकता है बाजार हो सकता है किसी शहर का नाम हो सकता है डैली हो सकता है आगरा हो सकता है कानपर हो सकता है कोई भी नाम हो स इसका आर्थ होता है आएसे सेब्स एक्राइब को my आegए हैं रही हम जैसे से मैंने होजा स्वाया हूं आज si Castle S Act सी जनके घार क्राम्ती से सतवार है क्ला कर रहे दिंदत परमिटिस में इसे सेंटेसिस को कहने के लिए सब्जिक्त प्लस है जर्फ प्लस बीन उसके बाद फिर तू लगा करके जा हुआ है वहां का नाम लिख देते हैं तो ऐसे जैसे आई हाव बीन तू अमिताब बच्चन सहों यानि मैं अमिताब बच्चन के घर हो आया हूं माई ब्रदर हैस बी दो यह कंज्ज्स बात आ गए है मैंने कह दिया यूज बच्चे काँते रहते हैं इसलिए ठर्ड सेंहिशर सुप्यज्ससरेजमिक्त फ़ी कि तो हमने का हमाई है यानि हो काम अचले है का मतलब है कि वहां गये ते और वहां से वापस आ गए वहां रहने का कोई इसमें मैसेज नहीं होता कि मैं वहां रहा रहा था लेकिन जब हम यह कहते हैं has or have been और उसके बाद in or at यानि यहां तू लगाया था तू की जगह जब हम यह in or at कहते हैं तब इसका मतलब होता है कि हम वहां रहे थे किसी बड़े शहर का नाम लेकर के in कहते हैं तो हम उस शहर में रहे थे ऐसे कहते हैं और उसी शहर का नाम लेकर के किसी छोटी जगे का नाम लेकर के कहते हैं तो हम उसके साथ at कह देते हैं इस तरह से जैसे मैं दिल्ली में कनाट प्लेस पर रहा हूँ जैसे मैं कानपुर में रहा चुका हूँ तो I have been in कानपुर वह दिली में रहा चुका है तो he has been in Delhi इस तरह से हम ये sentence कहते हैं ऐसे sentences के लिए जिन में रहा चुका है रहा चुकी है रहा चुके हैं रहा चुका हूँ आता है उन sentences के लिए ये हम रूल या फॉर्मिला यूज करते मेरा भाई लंदन में रहा चुका है, माई ब्रदर हैस बीन डेली, मेरे पापा आर्मी में रहा चुके हैं, मेरे पापा आर्मी में ते किसी डिपार्टमेंट का भी नाम्या हो सकता है, तो माई फादर हैस बीन आर्मी ऐसे भी का जा सकता है, मेरे दोस्त के पिता जी पुलिस म में रहा चुके हैं मिस इसे थे लेकिन अब नहीं है तो Jeremy अंक लस फादर मैं ऑल फ्रेंब या मैं फ्रेंड जो है है has been in politics इस तरह से हम बात कहेंगे इसके बाद है फोर्थ सेंटेंस है फोर्थ फॉर्मिला है एफ प्लस सब्जेक्ट है प्लस थर्ड फर्म ऑफ दिवर्ब तो कुछ ऐसे सेंटेंस बोले जाते हैं एफ और हैड के साथ थर्ड फर्म में जिनमें हम इंप्रॉबबल होतें इंप्रॉबबल का मतलब है के ब्यॉज इमेजिनेशन जिनको हम सोच नहीं सकते जते सोच मंदलब पूरा नहीं हो सकते पूरा होने की उनकी सम्छावण नहीं होती है लेकिन फिर भी हम कहते हैं जैसे अगर ऐगर मैं अगर मैं अगर मैं क्रिकेट खेलता तो अब तो मैं क्रिकेट नहीं खेल सकता तो if I had played cricket सी तरह से अगर तुम मेरे घर आते if you had come to my home अगर one match जीत जाता if he had won the match इस तरह के sentences कहने के लिए अगर मैं चडियों की तरह आस्मान में उड़ता तो if I had flown into the sky like a bird तो या like birds इस तरह से तो अगर प्लस ताते थी अगर मैं जूट बोलता तो if I had lied इस तरह के sentences इस फॉर्मिला से बनाई जाते हैं if subject had plus that form plus object अगर ताते थी इसी तरह से अगर हमें कहना होता है if subject had उसके बाद फिर been आता है been के बाद फिर plus उसके बाद फिर noun या adjective आता है और अगर होता होती होते इस तरह का हम एक पहले के sentences में पहले की मैं समझता हूँ fourth or fifth exercise में हम पहले भी ये बात कर चुके वहां भी एक आता है if subject were plus noun और adjective उसका भी अर्थ होता है या उसका भी प्रहों किया जाता है अगर होता होती होते के लिए जैसे अगर मैं तुम्हारा भाई होता तो if I were your brother अगर वहां मेरा भाई होता if he were my brother अगर वहां मेरी बहान होती तो if she were my sister हम इस तरह से sentences को use करते हैं या इस तरह से हम चीजों को मतलब इस तरह से sentences को कहते हैं जैसे वहां हम कहते हैं अगर वहां मेरी बहान होती if she were my sister तो उसी बात को हम इस तरह से भी कह सकते है if plus subject had been plus noun or adjective यानि अगर होता होती होते तो वर की जगे हम had been भी कह सकते हैं सिर्फ इतनी बात है जैसे अगर तुम फॉजी होते if you had been a soldier सैनेक होते अगर वह पुलिस वाला पुलिस इंस्पेक्टर होता if he had been a police इंस्पेक्टर अगर यह पैन लाल होता if this pen had been red अगर यह पैन तुमारा होता if this pen had been yours अगर यह पैन बड़ा होता if this pen had been big अगर यह पैन महंगा होता if this pen had been expensive इस तरह से अगर मैं तुमारा भाई होता if I had been your brother इस तरह से इन सेंडिस का यूस किया जाता है इसके बाद जो हैज है has का मतलब eats have का मतलब eat और had का मतलब eaten यानि कि has का मतलब has का मतलब eats, drinks, enjoys और takes के लिए भी किया जाता है जब has का use drinks के लिए किया जाएगा तो have का मतलब drink के लिए हो जाएगा और had का मतलब drunk के लिए हो जाएगा अगर तो इस तरह से भी इसका use किया जाता है यानि कि मैंने खाना खा लिया है तो I have had I have had जैसे मैंने खाना खा लिया है तो I have eaten food तो I have eaten food की जगह हम कह सकते I have had food head की जगह eaten तो यहां इस तरह से I have eaten food इसी तरह से अगर मैंने का मैंने चाय पी ली है तो I have drunk tea I have drunk tea drinks tea has का मतलब drinks हो गया तो had का मतलब क्या हो जाएगा तो I have drunk tea तो drunk की जगे ये भी हो सकता है I have had tea यानि have का मतलब जो possessive case में होता है और जो perfect tenses में auxiliary verb के रूप में होता है उसके बाद में have का प्रयोग is eat और drink के case में भी होता है 7th sentence is subject plus is was या are और were plus lost और gone वैसे तो lost gone का कोई पैसे वह इस नहीं होता है लेकिन खोने के अर्थ में is और was के साथ या are या were के साथ में lost या gone का प्रयोग हो जाता है जब इस तरह से pen is lost या pen is gone my knife is gone my car is gone इस तरह से अगर कोई child is gone अगर ball is gone इस तरह से अगर कोई बात कही जाती है तो उसका अर्थ हो गया होता है खो गया है खो गई है तो इस तरह से खो गया खो गई के अर्थ में यह formula use किया जाता है जो seventh है इसके बाद eight formula में है subject should have been plus two plus place name यानि इसको हम कहते है इसका आर्थ हो आना चाहिए था जैसे हम कहते है तुम्हें मंदिर हो आना चाहिए था you should have been to your brother's home you should have been to your brother इस तरह से हम कह सकते है तो मैं दिल्ली होना चाहिए था आज तुम्हें खाली थे तो you should have been to Delhi इस तरह से हम यह sentence कह सकते है इसी तरह से अगर हम यह two लगा देते तब तो इसका आर्थ होता है हो आना चाहिए था लेकित अगर two की जगे इन और eight लगा देते हम तो उसी का आर्थ हो जाता है रह आना चाहिए था यानि तुम्हें जाना चाहिए था वहां रहना चाहिए था तो इसका आर्थ हो जाता ह तो तो प्लस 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 नेम कहते तो उसका मतलब होता है हो के आ सकता था आ सकती थी आ सकते थे जैसे तुम बाजार हो के आ सकते थे आज यानि कि तुम गई नहीं तो इसमें जाना और आना शामिल होता है हम कहते हैं कि तुम बैंक होके आ सकते थे तुम आज सकूल होके आ सकते थे फीस पता करके आते कम से कम तो यू कुड हैव बीन तु यूर स्कूल तुड़ै यू कुड हैव बीन तु यूर कॉलेज तुड़ै इस अर्थ में होके आ सकता था सकती थी सकते थे यह कहने के लिए कुड हैव बीन टू प्लस प्लेस निम का हम यूज करते हैं इसी तरह से कैन में कि हैव बीन प्लस तू प्लस प्लेस निम का भी हम यूज करते हैं इसका इसके इसका यूज करके हम कहते हैं सायद हो आया हो जैसे शायद वह बाजार हो आया हो हम न जानते हो तो ही कैन हैव बीन टू मार्किट ही में हैव बीन टू मार्किट वह शायद बैंक हो आया हो तो ही म उससे सेटेस को भी हम कहते हैं इसके बाद कुट वीन इन और एड्ट जैसे हमने अब कुट है इन तो का ता कि हो के आ सकता था अब यहां तू की जगह इन कह देंगे अगर तो यहां भी रहके आ सकता था यानि I could have कानपुर एक्षा सब्सक्राइब. मुंभाइ पिंट एक कांपुर र्कूर में आपुम्बॉर से को व giàया या। लेकिन मैं रह सकता था। यह खोली सचाने के लिए कव्या सब्सक्राइब. in at हम लगा करके हम यह sentence भी use कर सकते हैं रह सकता था रह सकती थी रह सकते थे इसके बाद है कि सायद रह आया हो रह चुका हो रह चुकी हो रह चुके हो रह चुके हो लिखा नहीं है या लेकिन आप लिख सकते हैं रह चुका हो शायद रह चुका हो रह चुकी हो रह चुके हो जैसे he can have been in Delhi perhaps मतलब शायद वह डैली में रह चुका हो he can have been या he may have been at his friend's house शायद वह अपने friend के घर पर रह चुका हो he may have been in hotel for five days perhaps शायद होटल में पाँच दिने रहा हो या रह चुका हो ये बात कहने के लिए इसके बाद है फिर next passive voice में हम इसको कहते हैं ये passive voice किसका होता है ये passive voice होता है इस four का जैसे इसमें हमने कहा कि अगर ता ते ती तो अगर वह जाता if he had gone अगर वह आता if he had come तो ये है active voice में यह had plus third form of the verb plus object अगर वह पुरसकार जीतता if he had one price if he had one a price if he had one the price दोनों ही हो सकता है तो अगर वह पुरसकार जीतता अब इसी का passive बनाएंगे कि अगर पुरसकार जीता जाता तो इसका इसी का passive है पूरे में और किसी का passive नहीं बनेगा तो इसका passive क्यों देगा if subject had been plus third form या अगर पुरसकार जीता जाता तो if the price had been won अगर यह film बनाई जाती if this film had been made अगर यह pen हारा जाता if this pen had been lost अगर यह pen बेचा जाता if this pen had been sold या बेच दिया जाता तो इस तरह से इन formulas को हम use करते हैं अब इसके बाद हम इन sentences को एक बार translate करके देखते हैं कि हमने इन sentences को कैसे translate करेंगे सबसे पहले मैं मेरी कच्छा का monitor रहा चुका हूं इसका मतलब है मैं monitor था लेकिन मैं अब नहीं हूं तो इसमें formula क्या यूज करते हैं subject plus has or have plus been plus noun or adjective तो क्या हो जाएगा subject क्या मैं मैं की अंग्रेजी आई आई हमने यहां लिख लिया और आई के साथ हैव आएगा तो हैव बीन और क्या रह चुका हूं monitor तो इस तरह से sentence translate हो गया मैं मेरी क्लास का monitor रह चुका हूं इसी तरह से जैपर हो आया है subject plus has or have plus been plus two plus first form of the verb तो कौन हो आया है वह तो subject क्या है ही जैपर हो आया है इस तरह से हम आगरा में रह चुके हैं तो क्या रह चुका है मैं हम तो हमकी English we अब we के साथ क्या आयेगा we we have been in to have been in we के साथ है वाता है been in सम्मे आना है आगरा में रहना दिखाने के लिए अगर हो आए है तो टू लगाते तो we have been in अवकार है चुके आगरा में तो आगरा we have been in आगरा इसी तरह से अगर तुम चुनाब जीत जाते तो यह वाला हो गया if subject had third form अगर तुम झुनाव जीत जाते तो क्यों फ़र्मला में आया हुआ है इसके बाद में क्या है कौन जीत जाता है उसके refreshment यू हमने लगए उसके बाद head plus third form तो head plus third form verb क्या है उसमें जीतना जीतना की अंग्रेजी तो if you had won क्या जीत जाते चुनाव the election इस तरह से अगर तुम चुनाव जीत जाते की English हो गई इसके साथ अगर वह राजा होता अगर वह राजा होता if subject had been प्लस noun or adjective तो क्या हो जाएगा अगर वह राजा होता तो if he had been क्योंकि subject क्या है अगर होता होती दो formula होते है if subject had been प्लस noun or adjective या फिर if subject प्लस वर प्लस noun or adjective if subject had been noun or adjective तो क्योंकि हम यह has have head का ही use सीख रहे है इसलिए हम इसमें head been का ही प्रयोग करेंगे और उसी की बात करेंगे तो अगर वह राजा होता तो if हो गया उसके बाद subject क्या है वह की अंग्रेजी ही तो हमने लिख दिया if he उसके बाद had been तो had been अब क्या होता राजा if he had been a king यानि अगर वह राजा होता की English होगी मेमान खाना खा चुके हैं तो मैंने यहां बताया वैसे तो खाने के अंग्रेजी इट इटन होती है लेकिन यहां पर्टिक्लर लिए सिंटेज है लिए लिए लिखा है कि हैज हैव हैड का मतलब जो है वह ऑक्जिनरी वर्ब की तरह भी यूज किया जाता है और इसमें जो जिस तरह से वह और एक तरह से यूज किया जाता है और एक दम प्यॉर मैं वाब यहांई इत ड्रिंक्ड इंजॉई टेक इस एर्थ में वह यूज किया जाता है तब यह प्यॉर मैं वह वह बहुती है और इसकी first second third form के रोप में इसको use किया जाता है यानि has का मतलब eats भी होता है, drinks भी होता है, enjoys भी होता है अगर have कहेंगे तो drink, eat, take, enjoy हो जाएगा had कहेंगे तो eaten, drunk, enjoyed, taken, received हो जाएगा तो इस तरह से इस form में भी have का use किया जाता है तो यहां पर हम कहेंगे मेमान खाना खा चुके तो मेमान की अगरे जी the guests अच्छा the guests मैंने यह माफी चाओंगा, the guests मैंने नहीं लिखा है तो मैं यहाँ छोटा सा लेख देता हूँ, the guests the guests of guests क्या plural है तो plural के साथ क्या आएगा have आएगा तो the guests have और have के साथ क्या आएगा have यानि यह तो यह जो have है यह इसकी auxiliary verb है present perfect tense की और यह third form है जिसका मतलब है eaten इस तरह से the guests have had food इसका आर्थ यह हो जाता है the guests have had food यह इसका आर्थ हो जाता है यानि मेमान खाना खा चुके the guests have had food सीतरे से अगर हमें कहना हो कि मेमान चाय पी चुके हैं तो हम कह सकते हैं the guests have had tea अगर हम कहते हैं कि मेमान मनुरण्यन कर चुके हैं तो the guests have had entertainment इस तरह से हम कह सकते हैं इसी के साथ नेक्स्ट है बॉल खो गई है तो सब्जिक्ट क्या है बॉल यह चुकि यह भी पैसे होता है वैसे तो बॉल बॉल को हमने लिख दिया यहां बॉल यह उंगली से थुड़ा सा डिस्टर्ट हो गई यह लाइन बॉल और बॉल के सा हैगा इस आएगा दा बॉल इस और उसके बाद गॉन या लॉस्ट में से हम कुछ भी यह लिख सकते हैं तो हमने लिख कह दिया दा बॉल इस गॉन यह नहीं बॉल खो गई है ऐसा हो गया तुम्हें बाजार हो आना चाहिए था तो हो आना चाहिए था मिस सब्जेक्ट प्ल यह अपने आपर लिख दिया और उसके बाद कहां हो आना चाहिए था बाजार तो तू मार्केट ना उनकी जगह मार्केट हो गया तो इस तरह से यू शुड हैव बीन तू मार्केट तो मैं बाजार हो आना चाहिए था यानि यू शुड हैव बीन तू मार्केट तो मैं बं टू लगाते हो रहाना चाहिए अथा के लिए इनुर्ए लगाते बाकी फॉरम्यला वही मीले होता है तो ही आना के लिए लखा अब कहां मुंबई में तो हमने यह मुंबई लिख दिया और ही शुड़ हैव बीन इन मुंबई यानि कि उसे मुंबई में रह आना चाहिए था यह हमने कह दिया 10th sentence हुआ बाजार होके आ सकता था तो subject plus could have been to होके आने के लिए to लगाते तो subject plus could have been to place name तो होके आ सकता था कौन होके आ सकता था वह की English he could have been यह तो formula से लिया हमने और होके आने के लिए to he could have been to अब कहां से होके आ सकता था बाजार से तो market he could have been to market यानि वह बाजार से होके आ सकता था he could have been to market इसी तरह से वे शायद बाजार हो आए हों हो आए हों तो क्या है subject plus can और may have been plus to हो आने के लिए to plus place name लगाते हैं तो शायद वे बाजार हो आए हों तो शायद वे बाजार हो आए हों के लिए क्या हो जाएगा they may have been यानि subject plus can और may have been to तो यहां क्यों हो गया they may have been to और कहां हो आए हो market तो they may have been to market यानि शायद वे बाजार हो आए हो यह हो जाएगा इसी तरह से मैं भी बैंगलोर में रह सकता था के लिए क्लिए हो के आने के लिए टू और रह सकना के लिए इन और एट तो इसलिए क्लिए क्या हो जाएगा subject could plus could have been सकता था सकती थी सकते थे तो could have been plus in or at plus place name sorry मुझे थोड़ा सा मैं बीमार सा महसूस कर रहा हूं तो इसलिए बार बार मुझे का फोरा है तो रह सकता था तो I too could have been in Bangalore हो गया कौन रह सकता था मैं तो मैं I too could have been in कहा रह सकता था Bangalore तो I could have been in Bangalore शायद वा भी जेल में रह चुका हो तो subject plus can or may have been रह चुका हो हो आया हो के लिए to रह चुका हो के लिए in or at क्यों जाएगा शायद वा भी तो he may have been in jail शायद वा भी जेल में रह चुका हो इसी तरह से अगर वहां मैच आज अगर यहां मैच आज खेला जाता तो यह इसका पैसे वाइस का है अगर यहां आज मैच खेला जाता तो कौन खेलता पता नहीं तो पैसे वाइस का है तो if subject had been plus third form तो if subject किसको बनाएंगे यहां मैच यहां मैच की English मैंच फिर ऊक्रा उन मैंच प्लेट तो आगर केटा रना क है तो अगर यहां कोई दिए ब लिए इस तरह से हो जाएगा अब दूसरा है कि इसके और इंट्रोगर यह बनते हैं तो जहाँ सायद प्लस चुका हो चुकी हो यह तो idea और guest करने वाले sentences होते तो जहाँ चुका हो चुकी हो शायद ऐसे sentences के तो इंट्रोगर यह नहीं बनते है नेगे अठाकर के ही उनका इंट्रोगटिव बनाया जा सकता है तो इसलिए जिनके नेगटिव और इंट्रोगटिव बन सकते हैं मैं एक तरफ से चलता हूं जैसे मैं मेरी कच्छा का मॉनिटर रह चुका हूं तो I have been the monitor of my class I have not been यहां पर हो जाता है I have not been the monitor of my class अब क्या मैं मेरी क्लास का मॉनिटर रह चुका हूं तो have कहां चला जाता है first auxiliary verb subject से पहले चली जाती है और हम कहते हैं have I been the monitor of my class क्या मैं मेरी क्लास का मॉनिटर रहा हूं या रहा चुका हूं रहा हूं भी कह सकते हैं और रह चुका हूं भी कह सकते हैं तो have I been the monitor of my class दूसरा what Jepdoor हो आया है तो he has been to Jepards अगर हमें कहना है what Jepsur नहीं हो आया है तो he has not been to Jepards यानि has के बाद यहां first dot लगा देते हैं he has not been to Jepard अब अगर हमें कहना है क्या what Jepard हो आया है तो has subject से पहले आ जाती है और हम कहते हैं has he been to Jepard has he been to जैपुर, has he been to जैपुर, क्या वह जैपुर हो आया है और अगर हमें, next sentence पराते हैं, हम आगरा में रह चुके हैं तो we have been in आगरा, अगर हमें कहना है हम आगरा में नहीं रह चुके हैं तो we have not, we have not been in आगरा, और अगर हमें कहना है हम आगरा में रह चुके हैं तो क्यो हो जाएगा have सबसे पहले आजाएगा have we been in आगरा have we been in आगरा यह हो जाएगा इसी तरह से अगर तुम चुनाव जीत जाते तो if you had won the election और अगर तुम चुनाव नहीं जीतते तो if you had had के बाद not आजाएगा if you had not won the election तो कि if से स्टार्ट हो रहा है तो इसलिए इसका interrogative नहीं बनेगा सी तरह से अगर वा राजा होता if he had been a king और अगर वा राजा नहीं होता तो head के बाद में not आजाएगा if he had not been a king अगर वा राजा नहीं होता if he had not been a king मेमान खाना खा चुके है the guests have had food और मेमान खाना नहीं खा चुके है तो क्या हो जाएगा the guests have not had food the guests have not had food मेमान खाना नहीं खा चुके है सी तरह से बाल खो गई है तो the ball is gone और बाल नहीं खो गई है तो the ball is not gone the ball is not gone और क्या बाल खो गई है तो is the ball gone, यह हो जाएगा, क्या मेमान खाना खा चुके हैं, तो have the guests had food, यह हो जाएगा, शायद मैंने मुझे ध्यान नहीं बोला कि नहीं बोला, तो रच्छा इसलिए मैंने दुबारा बोल दिया है, एट सेंटेस पर तुम्हें बाजार हो आना चाहिए था, तो you should have been to market, अज़र तुम्हें बाजार नहीं हो आना चाहिए था, तो you should not, should के बाद, first auxiliary verb के बाद not लगा देते, you should not have been to market, अब अगर इसको इंट्रोकर्टेब बनाना है, क्या तुम्हें बाजार हो आना चाहिए था, तो क्यों जएगा, should you, should you have been to market, should you have been to market, क्या तुमको बाजार हो आना चाहिए था, उसे मूंबई में रह आना चाहिए था, तो he should have been in Mumbai, अब उसे मूंबई में रह आना नहीं चाहिए था, तो he should not have been in Mumbai, और क्या उसे मुंबई में रह आना चाहिए था, तो should subject से पहले चला जाएगा और हो जाएगा should he have been in Mumbai should he have been in Mumbai तो यह हो जाएगा चीदरे से वह बाजार होके आ सकता था तो he could have been to market और वह बाजार होके नहीं आ सकता था अगर negative बनाना है तो he could not have been to market यानि could के बाद यहां not आ जाएगा could के बाद फर्स्ट ओकजिनरी वर्ब के बाद में not आता है तो he could not have been to market अब क्या हुआ बाजार होके आ सकता था तो क्या हो जाएगा could he have been to market could he have been to market तो यह हो जाएगा इसी तरह से वे शायद बाजार हो आए हो तो they may have been to market शायद वे बाजार नहो आए हो तो they may not have been यह नहीं फर्स फर्स ओकजिनरी वर्ब में तो में के बाद हो जाएगा they may not have been to market they may not have been to market अब क्या से यह नहीं बनाया जा सकता बनाया नहीं जाना चाहिए क्योंकि इसमें हम सिर्फ गैस कर रहे हैं इसलिए next is मैं बैंगलोर में रह सकता था तो I too could have been in बैंगलोर इसके बाद मैं बैंगलोर में नहीं रह सकता था तो I could not have been in बैंगलोर I could not have been in बैंगलोर could not could के बाद not आजाएगा could not have been in बैंगलोर इसके बाद क्या मैं बैंगलोर में रह सकता था इंट्रोगरट बनाना है तो किया मैं बैंगलोर में रह सकता था इसे तरह से शायद वहाँ भी जेल में रह चुका हो तो he may have been in jail और न रह चुका हो तो क्या हो जाएगा he may not have been in jail he may not have been in jail हो जाएगा लेकिन इसको अब चुकिए है guess करने वाला है आइडिया लगाने वाला है इसलिए इसका इंट्रोकटिव तो हमें नहीं बनाना चाहिए इसके बाद है अगर यह मैच आज खेला जाता तो इसमेच हैद बीन प्लेइड तुडेए आज के लिए तुडेए if this match had been played today ठीक है अगर आपको नेगेटिव बनाना है तो अगर यह मैच आज नहीं खेला जाता तो जाएगा if this match had not been played यह थे सेंटिस जो नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में बनाने थे और इनको मैंने ट्रांसलेट किया एक्स फॉर्मिला उसको भी मैंने एक्स्पेंड किया मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की समझ में आया होगा आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे इसके बहुत जल्दी ह है कल तक मैं आपको दूसरा वीडियो इससे अगला वीडियो दूंगा हो सकता है आज ही दे दू या दूसरा वीडियो कल में दे दू तब तक इसकी प्रैक्टिस करें थेंक्यू बाइबाए